नमस्कार तो गर्मियों का सीजन है और बहेंकर गर्मी पड़ रही है हर कोई चाहता है कि उसे कुछ खाने पीने के लिए ऐसा मिले जो ठंडा भी हो स्वादिस्ट भी हो और हेल्दी भी हो तो ऐसा ही मैं कुछ आज लेकर आई हूँ तीन तीन ड्रिंक्स लेकर आई हूँ तीनों ही ड्रिंक्स बहुत हेल्दी है बहुत स्वादिस्ट है बहुत ही इजी है बनाने में तो किस चीज़ से बना रहे हैं आपका प्रेचे करा देती हूँ मैं ये है गौन कतीरा बिलकुल गौन की तरह दिखने वाला गौन कतीरा और इसे पानी या दूद में बिगो करके खाया जाता है प्रोटीन की और फाइबर की मातरा बहुत ज्यादा होती है तो इससे खाने से हमें भूख कम लगती है अगर आप मोटे हैं और मोटापा कम करना चाहते हैं तो भी आपके लिए काफी फाइदे मन्द है पेट को ये ठंडक देता है दिमाग को ठंडक देता है इसे खाने से आपके आँखों की रोशनी भी अच्छी रहती है साथ में आपका गट भी अच्छा रहता है पेट भी सुबह अच्छे से साफ हो जाता है जिससे आपकी पेट की गर्मी भी नस्ट होती है तो और भी इसे बहुत सारे फाइदे हैं, आपके स्कीन को फाइदा है, आपके बालों को फाइदा है, आँखों को फाइदा है या फिर खून की कमी है उनको भी दूर करता है और भी इसमें ठेर सारे फायदे हैं तो इसे मैंने भीगो कर रख दिया था चार घंटे के लिए पानी में पानी में भीगने के बाद ये इस तरह से फूल जाता है बिल्कुल बरफ की तरह लगता है एक गिलास में दो से तीन चमच हम भीगा हुआ कतीरा डालेंगे उपर से अपना फेवरेट या मैं रूफचा मिला रही हूँ शर्बत डालेंगे और डाल देंगे इसमें सबजा बेस इसमें भीगी वी केसर लिए है मैंने आप कोई भी अपना फेवरेट मन पसंद इसमें शर्बत मिला सकते हैं और ये ड्रिंक बना सकते हैं अब पाने से गिलास भर देंगे कुछ डालेंगे इसमें बरफ के टुकड़े ठंडा चाहिए तो वरना आप सिंपल पानी के साथ भ होता है और तासीर तो ठंडी होती ही है अब तीसरी ड्रिंक बना रहे हैं गौन कतीरा कुछ पूदेने की पतिया और एक निमू का रस अब इसमें डालेंगे सादा नमक काला नमक थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें काले मिर्च और भूना हुआ पीसा हुआ जीरा ये डालन की ड्रिंक बहुत टेस्टी भी है है और बनाने में बहुत आसान है मैंने आज गोंद कतीरे की तीन शर्बत बनाए हैं आप चाहें तो गोंद कतीरा रात को भिगो करके सुबह उसमें पीसी भी मिस्री मिलाएं और ऐसे भी खा सकते हैं तो आज की मेरी ये वीडियो कैसी आज करे नमस्कार